Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। Covid 19 कोरोना वायरस के चौंतीस नए पॉजिटिव मरीज मिले सोनीपत में। सोनीपत में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों का आंकड़ा हुआ पाँच सौ पचानवे। उमेदगढ़ गांव में मिले चार नए केस, जिनमें एक परिवार के तीन व्यक्ति शामिल। उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने कहा कि कोविड 19 कोरोना वायरस के सोनीपत में रविवार को चौंतीस नए पॉजिटिव केस मिले हैं। अब सोनीपत जिला में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों का कुल आंकड़ा पाँच सौ पचानवे पर पहुंच गया है। नए मामलों में सर्वाधिक मामले उमेदगढ़ गांव से मिले हैं, जहां एक परिवार के तीन मरीज तथा एक अन्य मरीज पॉजिटिव मिला है। उपायुक्त पुनिया ने यह जानकारी जिला स्वास्थ्य विभाग से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर दी। नए पॉजिटिव मरीजों में आठ महिला मरीज भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि नए पॉजिटिव मामलों में उमेदगढ़ के एक परिवार में पिता व उसके दो पुत्र कोरोना संक्रमित मिले हैं। पिता की आयु बावन वर्ष है तथा उनका एक पुत्र तेरह वर्ष और दूसरा पुत्र तेईस वर्ष का है। इनके साथ ही उमेदगढ़ में एक पैंसठ वर्षीय वृद्ध महिला की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है। उपायुक्त ने कहा कि कोरोना वायरस के संबंध में मिले मरीज शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों से संबंध रखते हैं। ग्रामीण क्षेत्र के अंतर्गत खरखुदा में एक 22 वर्षीय युवक, रोहना में आर्य समाज मंदिर के निकट रहने वाले एक 45 वर्षीय महिला तथा पुरखास में 28 वर्षीय युवक कोरोना संक्रमित मिला है। गांव नहरी में 21 वर्षीय युवक, कुंडली में 55 वर्षीय बुजुर्ग, प्याऊ मीनारी में 60 वर्षीय महिला, खेवड़ा में 35 वर्षीय महिला, जोशी चौहान में 45 वर्षीय महिला तथा फालिसपुर गांव में तिरपन वर्षीय महिला कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। इनके अलावा कुंडली में एक 22 वर्षीय युवक, आहिर माजरा में 50 वर्षीय व्यक्ति तथा गन्नौर में एक सैंतालीस वर्षीय व्यक्ति व एक उनतालीस वर्षीय युवक और खुरमपुर में एक 22 वर्षीय युवक कोरोना संक्रमित मिला है। उपायुक्त पुनिया ने शहरी क्षेत्र में मिले नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों की भी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि सोनीपत शहर में एक 18 वर्षीय नवयुवक तथा एक 48 वर्षीय व्यक्ति की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। सोनीपत में एक 13 वर्षीय बालक भी कोरोना संक्रमित मिला है। सोनीपत में एक तैंतालीस वर्षीय युवक की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है। इंदिरा कॉलोनी में एक 25 वर्षीय युवक व उत्तम नगर में एक 28 वर्षीय युवक तथा राजेंद्र नगर में एक इकसठ वर्षीय वृद्ध और विकास नगर में मात्र एक वर्षीय नन्ही बच्ची की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है। सोनीपत में ही एक सैंतीस वर्षीय युवक, चिंतपूर्णी कॉलोनी में एक इकतालीस वर्षीय युवक तथा तारा नगर में एक बैसठ वर्षीय वृद्ध कोरोना संक्रमित मिले हैं। केपी कॉलोनी में एक सैंतालीस वर्षीय महिला तथा शांति विहार में एक उन्नीस वर्षीय युवती कोरोना संक्रमित पाई गई है। साथ ही एक अन्य स्थान पर एक सत्तावन वर्षीय व्यक्ति भी कोरोना पॉजिटिव मिला है। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।